लो फ्रेंड जमातादी फ्रेंड आ देके न्यू डिजाइन का बूट लेके आई हूं मैं न्यू बॉन बेबी से एट मन्त के बच्चे को अराम से आ जाएगा है इसमें डोरी डालके मैंने ऐसे बनाया है इंदी केस का सोल बहुत ही इजी स्टैप है मैं आपको यह बनाना बत सबसे पहले आप 10 नंबर की स्लाई ले ले लेजिए और यह बेबी बूल है तो इससे हम 25 फंदे यहां पे बेबी बूल से डालेंगे ऐसे 2 3 4 5 6 7 8 9 10 तो 25 फंदे मैं डाल लेते हूं अब देखिए 25 फंदे मैंने डाल लिये अब हम यह पहली स्लाई जो बनाएंगे यह दू स्टार्ट करतेंगे तो देखिए 17 फंदे हम इस कलर से बनाएंगे और 8 फंदे फिर हम दूसरे कलर से बनाएंगे दो तीन चार पाच शे साथ आत 9 10 11 12 13 14 15 16 17 ऐसे हम 17 फंदे बनाएंगे एक दो तीन चार पाच शे साथ आत यह दागा ऐसे निकालेंगे और यह पीछे का देंगे यहीं से पलटेंगे इस बन दे को आप पहले धारी हमारी बन गई ऐसे हम बनाते जाएंगे इसमें हमने यह 17 धरिया बनाएं क्रीम कलर की आप अगर इससे बड़ा बनाना चाहते हो तो यहां पर 20, 22, 24, 26 ऐसे धारियां बढ़ा के इसको बड़ा साइज का बना सकते हैं तो आपे बना लीजिए फिर मैं आगे दिखाऊंगे आपको जो हमने छोड़े थे उनको भी पूरी सलाही हमें ग्रीन कलर से बना देंगे और बागे के छोड़ देंगे इससे हमने आगे वाले फंद ए वाले भी बना देने हैं ऐसे एक दो तीन चाहर पांच छे साथ और ए आठ अब अब उल्टी सलाही पे हमने पूरी ए इस और शीधी सलाही पे हमने पूरे फंदे ऐसे सीधे-सीधे उल्टे-उल्टे बना देने हैं लास तक सभी फंद को जब दूसरा कलर लगाएं तो यहां तक की बनाएंगे अब ए देखे फ्रेंट ग्रीन वाला हमने पूरा बनाना है और हमने 17 फंदे ही बनाने हैं तो देखे पहला फंदा ऐसे स्लिप करा अब दूसरे कलर से बनाएंगे हम ऐसे चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारा फारा तेरा चौदा पंदरा सोला और 17 दो चार छे आठ फंदे हमने छोड़ देने हैं ऐसे अब यह वाला फंदा हम ऐसे ही स्लिप करेंगे और यहां से दागा ऐसे घुमा देंगे यहां पर छेदने पड़ेंगा फिर और इसको ऐसे ही स्लिप करेंगे इसको बनाएंगे नि क्योंकि इस साइड वाला फंदा है और इन फंदों को अब हम उल्टा उल्टा बना देंग बहुत ही एजी एफ्रेंडे बीग नट भीज को बड़े आराम से बना सकते हैं अब हम ग्रीन से बनाएंगे तो ग्रीन से पूरा बनाएंगे तो एक दो ऐसे होगे यह घुट बनाएंगे एक क्रीम कलर वाली एक दो तीन चार पांच से ऐसे सत्रा और इस जब हम ग्रीन कलर लगाएंगे तो पूरा बनाएंगे और यह आला तो इस सतरा धारियां मैं बना लेते हैं उसके बात दिखाते हैं अगर मैं आपको देखें यह बना ली बैने इस सतरा धारियां इस कलर की 1,2,3,4,5,6,7,9,10,11,12,13,14,15,16,17 करेंगे और एक धारी फिर से कलर की बना डैबdem अलटी स्लाइज से हमीं इन फंदों को बंद कर देंगे सबी को तो पहला हमं पीछे करेंगे फनदों को करेंगे अगला बनाया पीछे में उतार देंगे इसके बाद फिर में आपको सिर बताते हूं लास्ट वाला फंदा देखिए, थोड़ा सा हम इतना सा धागा सिलने के लिए छोड़ देंगे, फिर दिखाते हैं, अब यह देखिए फ्रेंड, थोड़ा सा धागा हमने छोड़ती है सिलने के लिए और लास्ट वाले फंदे के अंदर से ऐसे निकाल देना है, तो देखिए, ऐसे बनके आया है, यह हमारी उल्टी साइड है, और यह हमारी सीधी साइड है, तो अब मैं सिलना बताती है, अब देखिए, सीधी साइड हम अंदर की साइड करेंगे, उल्टी बार की साइड, और यहां से यहां नीचे तक सिलेंगे, पहले इसको, देखिए, यहां से मिलाते नीचे तक सील देंगे एक साइड से एक साइड से तो मैं ये नीचे तक सील लेते हूँ तहीं आगे वाला पाट facilities के बताते हूँ अब देखे यहां तक स्ंडिया अब यह से आगे मेरस् życie गरीम से लेंगे और क्रीम से क्र. बस ऐसे इसको पूरा सिल देंगे आगे हम थोड़ी सी इसमें गुलाई देंगे तो देखें यहां पे हम इसको ऐसे सिलेंगे बेबी बूट में आगे की गुलाई हम ऐसे ही सभी सूज में ऐसे देते हैं अब इसको थोड़ा सा मियां से कीच लेंगे और दो बार गुमाएंगे और यह वाला धगा काट देंगे अब यह देखे फ्रेंड अब मैं सीधा करके दिखाती हूँ आपको जो एक्स्ट्र धगे हैं इनको आप काट लीजेगा और यह देखे बहुत ही सुन्दर हमारा बोट बनके इस तरीके से बनके आएगा है अभी हम यहां पे एक डोरी भी लगाएंगे बांधने के लिए तो डोरी आप बना लिजिए और देखे मैं इसको लगाना आपको बता देती हूँ जहां से हमने देखे जहां से हमने ग्रीन कलर स्टार्ट करा है वहां तक यहां से इसको कीच लेंगे अभी आपको पूरे राउंड में इसको गुमा के डोरी अटाच करतेंगे तो यह देखे फ्रेंड इसका फाइनल हो के डोरी लगा दी मैंने तो इस तरीके से आप बना सकते हैं इसको बड़ा छोटा भी कर सकते हैं जैसे हमने इसमें 17 धारियां बनाई आप इसमें 20, 22, 24 ऐसे धारियां बना के बड़ा साइड इसका बना सकते हैं तो फ्रेंड आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना मेरे चैनल को थेंक्यू